दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर मुख्य समाचार के बारे में। अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, न पक्ष न विपक्ष, वनली निष्पक्ष। आज की इस वीडियो में यूपी Bihar सहित अन्य राज्यों की विभिन्न खबरें आपको मिलने वाली हैं, जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। मेरा काम होता है आपको गुमराह होने से बचाना, गोदी मीडिया से बचाना। आपको कई प्रकार की खबरें दी जाती हैं, आपको गुमराह किया जाता है, तो उससे मैं आपको बचाता हूँ। समाचार पत्रों में जो कुछ आता है सब कुछ सही नहीं होता है, जो सही होता है हो सकता है आपको पता ना हो, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। समाचार पत्र में जो कुछ निकला हुआ है एक एक पॉइंट मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। वीडियो को लाइक शेयर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। पहली खबर railway की है। कहाँ पे यह खबर आई हुई है? नई दिल्ली में। आपको बता दें, नई दिल्ली के समाचार पत्र को पढ़ेंगे तो इस खबर को देखने को आपको मिलेगा। railway भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी का मुद्दा गूंजा, यानी कि जो आरआरबी NTPC भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी हुआ है, परिणाम संशोधित करने की मांग की जा रही है, 20 टाइम्स बुलाने की मांग की जा रही है, उस पर आवाज़ उठना बंद नहीं हो रहा है, लगातार आवाज़ उठ रहा है। railway भर्ती परीक्षा प्रक्रिया को लेकर Bihar, यूपी एवं झारखंड के अभ्यर्थियों द्वारा आंदोलन करने का मुद्दा बुधवार को राज्यसभा में उठाया गया। सांसदों ने प्रदर्शनकारियों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने और भर्ती प्रक्रिया में खामियों को ठीक करने की मांग की है। तो क्या वर्तमान सरकार आपके बारे में सोचेगी, क्या खामियों को दूर करेगी? तो मैं आपको बताना चाहता हूं, ऐसा समय रखा गया है 4 मार्च, जब चुनाव संपन्न हो जाए, यानी कि अंतिम चरण का चुनाव होगा। 4 मार्च को पूरी रिपोर्ट प्राप्त होगी, उसके बाद डिसीजन होगा। 10 मार्च के बाद ही आपको कुछ न्यूज़ मिलेगा, क्या आपके पक्ष में होगा या आपके विपक्ष में होगा। तो देखिए, चुनाव पर निर्भर करेगा। अगर सरकार रिपीट होती है तो क्या होगा और सरकार रिपीट नहीं होती तो क्या होगा। देखिए, 5 राज्यों में अगर झटका लगता है तो मुझे लगता है सुधार हो जाएगा, अगर झटका नहीं लगेगा तो मुझे नहीं लगता है कि सुधार हो पाएगा, क्योंकि एक होता है कॉन्फिडेंस, एक होता है ओवर कॉन्फिडेंस। तो सरकार के पास अभी कॉन्फिडेंस है चुनाव जीतने का, इसलिए 4 मार्च का समय है। अगर ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएगा जब सरकार चुनाव जीत जाएगी तो क्या होगा आप लोग समझ सकते हैं। यानी कि कॉन्फिडेंस अच्छा होता है, ओवर कॉन्फिडेंस अच्छा नहीं होता है। जब आप कुछ भी गलत करते हो उसके बाद भी आपको विजय मिलती है, आप गलत करते जाओ विजय मिलती जाए, गलत करते जाओ विजय मिलती जाए, आपकी हार ना हो तो ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है, जिसके कारण आप कितना भी आवाज़ उठाते हैं आपकी आवाज़ को दबाया जाता है और सरकार पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। इसलिए लोकतंत्र को बचाने के लिए लोग कई तरह के हथकंडे अपनाते हैं और 5 साल में एक अवसर आपको मिलता है वोट का। वोट के बाद आपके पास कोई अवसर नहीं है, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, पाँच साल फिर आपको इंतजार करना पड़ता है। तो आपकी बार समय है, आप लोग सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। आपका भविष्य आपके हाथ में है। सरकार चाहे तो आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा को लेकर बड़ा परिवर्तन कर सकती है, बीस टाइम्स बुला सकती है। अब देखना होगा क्या होता है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, साढ़े सात वर्षों से है तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों के परिणाम का इंतजार। बिहार की खबर है, आपको बता दें परीक्षा कब हुई, यहाँ पर जानकारी दी गई है कि तेरह हज़ार एक सौ बीस रिक्तियों के लिए दो हज़ार चौदह में बीएसएससी ने विज्ञापन जारी किया था। उनतीस जनवरी व पाँच फरवरी दो हज़ार सत्रह को पहली बार हुई थी प्रारंभिक परीक्षा। पेपर लीक होने के कारण रद्द की गई दो हज़ार सत्रह की परीक्षा। दिसंबर दो हज़ार अठारह में दोबारा आयोजित हुई प्रारंभिक परीक्षा। दो हज़ार उन्नीस में जारी हुआ था प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट। दिसंबर दो हज़ार बीस में मुख्य परीक्षा आयोजित हुई थी। दो हज़ार इक्कीस में मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी हुआ था। तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक हुई थी सारी दक्षता परीक्षा। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक आयोजित हुई थी काउंसलिंग, लेकिन अभी तक परिणाम जारी नहीं हो पाया है। परिणाम का इंतजार, परिणाम कब तक आएगा तो अभी आपको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा। परिणाम आपके समक्ष होगा। वैसे पेचीदा मामला है, अगर पेचीदा मामला ना होता तो इतना लंबा मामला खिंचता नहीं। एक और महत्वपूर्ण खबर है, बिहार की है। मनीष वर्मा बने मुख्यमंत्री के अतिरिक्त परामर्शी, तो यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। अगली अपडेट है कि गया के एसपी और आईजी हटाए गए। क्यों हटाए गए? नीतीश सरकार ने आज गया के आईजी से लेकर एसपी तक को हटा दिया है। वहीं गया के पूर्व डीएम को भी ट्रांसफ़र किया गया है। नीतीश सरकार ने एक झटके में गया के आईजी अमित लोढ़ा और एसएसपी आदित्य कुमार को स्थानांतरित किया है। अमित लोढ़ा को पुलिस मुख्यालय में वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखा गया है। वहीं वरीय पुलिस अधीक्षक आदित्य कुमार को भी पुलिस मुख्यालय में पदस्थापन की प्रतीक्षा में रखा गया है। ऐसा क्यों किया जाता है आप लोग समझ सकते हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। अगली अपडेट है दरोगा भर्ती परीक्षा परिणाम को लेकर। दरोगा की पीटी परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आप लोग वेबसाइट पर जाकर परिणाम को देख सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण खबर है और जो राहुल गांधी के द्वारा कहा गया बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरकार ने अमीर और गरीब दो हिंदुस्तान बना दिए हैं। अगर आप इस भाषण को सुन लेंगे जो राहुल गांधी के द्वारा बोला गया, अगर आप उसको सुन लेंगे तो आपको हकीकत से रूबरू होना पड़ेगा। यानी कि अगर आपने इसे ध्यान से सुन लिया तो आपको वर्तमान की स्थिति के बारे में जानकारी मिल जाएगी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने बुधवार को आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने अमीर और गरीब के लिए अलग-अलग हिंदुस्तान बना दिए हैं। उन्होंने कहा है कि इन दोनों हिंदुस्तानों के बीच दूरी बढ़ती जा रही है। राष्ट्रपति का अभिभाषण में देश के सामने मौजूद समस्याओं व चुनौतियों का जिक्र नहीं होने का मुद्दा उठाते हुए राहुल ने बेरोजगारी, पेगासस, किसान, गरीब और सीमा पर तनाव के साथ केंद्र व राज्यों के रिश्तों पर भी सरकार को घेरा है। आपको भली भांति मालूम होगा कांग्रेस पर भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहे। पैसा कहाँ से आता है, किस फंड से आता है, पैसे की वृद्धि कहाँ से और इसके बारे में मैं नहीं कह सकता। लेकिन हाँ, 2014 में जितनी संपत्ति बीजेपी के पास थी और 2021 से 22 में जितनी संपत्ति बीजेपी के पास है, कई गुना का अंतर है। 70 साल कांग्रेस ने राज किया, बल्कि 70 साल नहीं किया है, 70 साल से कम किया है। कई बार बीजेपी की सरकार बीच में रही है। तो 70 साल की बात चलती तो मैं मान लेता हूँ 70 साल कांग्रेस ने राज किया। 70 साल में कांग्रेस ने पाँच सौ छियासी करोड़ या सतासी करोड़ के करीब संपत्ति बनाई है। लेकिन बीजेपी ने 2013 से लेकर 2013 से लेकर अब तक 2013-14 का जो आंकड़ा है, अब तक 4600 करोड़ के करीब संपत्ति हो गई है पार्टी की और सबसे अमीर पार्टी बन गई है। तो इस पर मैं कुछ नहीं कहूँगा, आप लोग सोचने और समझने की क्षमता रखते हैं तो आप लोग खुद होशियार हैं, मुझे आपको क्या बताने की आवश्यकता है। आप इतने दिमाग वाले हैं, आप इतने समझदार हैं, मैं आपको क्या समझाऊं, तो आप लोग समझ सकते हैं मैं कहाँ से बोल रहा हूँ। अगली अपडेट है, राजधानी में तेज हवा के साथ दो दिन बारिश की संभावना। 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है दिल्ली में दो दिन तक। अगली अपडेट है, छठे चरण की सत्तावन सीटों पर नामांकन कल से होगा। यूपी का रण पूर्वांचल के 11 जिलों से अधिसूचना 4 फरवरी को जारी होगी। एक और महत्वपूर्ण खबर है जिसके संबंध में अभी जिक्र कर रहा था कि सरकार की नीतियों ने बनाए दो भारत। राष्ट्रपति के धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा में राहुल गांधी ने सरकार को किया आगाह। यूपीटीईटी परीक्षा को लेकर एक महत्वपूर्ण खबर है, प्राथमिक में चौवन और उच्च प्राथमिक में चार प्रश्नों पर आपत्ति। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 की उत्तर कुंजी में प्राथमिक स्तर में चौवन और उच्च प्राथमिक स्तर में चौवालीस प्रश्नों पर आपत्तियों को दर्ज कराया गया। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को लगभग तीन हजार आपत्तियां मिली हैं। अब पीएनपी विशेषज्ञ से आपत्ति वाले प्रश्नों की जांच कराएंगे। इसके बाद तेईस फरवरी को संशोधित उत्तरमाला जारी की जाएगी। वैसे मैं आपको बताना चाहता हूं कि चार नंबर हमने बताया था कि आपके बढ़ेंगे तो चार बढ़ना तय है, आगे बढ़ जाए तो यह आपका भाग्य है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, सीटीईटी, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सीटीईटी उत्तर कुंजी जारी, कल तक दर्ज कराएं आपत्ति। यहाँ पर देखिए बताया गया है कि UPTET की उत्तर माला में अट्ठानवे आपत्तियां यानी कि चौवालीस और चौवन, जो अभी मेरे द्वारा जिक्र किया गया है। एक और महत्वपूर्ण खबर है जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है, यूपी ट्रिपल एस सी की। आपको बताना चाहता हूँ की भर्तियों का अक्सर लंबित हो जाती है, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस मिथक को तोड़ने के लिए 2019 से 21 के बीच वर्षों से लंबित भर्तियों को तेज़ी से पूरा कराया। इसके चलते लगभग 90 प्रतिशत से अधिक लंबित भर्तियाँ पूरी हो चुकी हैं। लेकिन अगर हम वही बात करें <coughs> उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की, तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पाँच साल में 20 से अधिक भर्तियां लटकी हैं। उन्हें पूरी करने के लिए प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति ने मुख्य सचिव को पत्र लिखा। पत्र के जरिए लंबित भर्तियों को नब्बे दिनों में पूरा किए जाने की मांग की है। देखिए, नब्बे दिन का जो जिक्र आ रहा है या घोषणा पत्र में था, आपको मालूम होगा कि सरकार बनेगी तो नब्बे दिन में भर लंबित भर्तियों को पूरा कर दिया जाएगा। पाँच साल का कार्यकाल समाप्त होने वाला है, अभी तक लंबित भर्तियां पूरी नहीं हुई, यानी कि 2016 की वैकेंसी अभी तक पेंडिंग है, 2017 की पेंडिंग है, 2018 की पेंडिंग, कई भर्तियां पेंडिंग है, तो अभी तक पूरी नहीं हो पाई। क्या अब पूरी हो जाएंगे? सभी के जहन में एक सवाल है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मई के पहले किसी को ज्वाइनिंग नहीं मिलने वाली है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूं, मई के बाद ही सारी प्रक्रियाएं संपन्न कराई जाएंगी। जो सच्चाई होती है मैं बोल देता हूं, बुरा लगे तो माफ़ी चाहता हूं। एक और महत्वपूर्ण खबर है एसएससी की, इसी माह आएगा जीडी कांस्टेबल भर्ती 2022 के लिए विज्ञापन। एसएससी 22 फरवरी से शुरू हो सकते हैं आवेदन। एक और महत्वपूर्ण खबर है आपके लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारत में वैध नहीं होगी क्रिप्टो करेंसी, आरबीआई का डिजिटल रूपी ही मान्य, तीस फीसदी कर घोषणा से था असमंजस। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो क्रिप्टो करेंसी से आपकी कमाई होगी, जैसे बिटकॉइन चलता है, तो उसमें आपको तीस प्रतिशत टैक्स देना पड़ेगा, जो कि अब तक की सबसे बड़ी खबर है और बजट में इसका जिक्र भी किया गया था। एक और महत्वपूर्ण खबर मैं आपको बताना चाहता हूं कि सरकार स्पष्टीकरण क्रिप्टो संपत्ति करेंसी नहीं, बजट में तीस फीसदी कर की घोषणा से था असमंजस, तो उसको दूर किया गया है। डिजिटल रूपी हमारी भौतिक करेंसी का ही डिजिटल स्वरूप नकदी में बदलना संभव, ऐसा प्रधानमंत्री जी का कहना है कि आप डिजिटल करेंसी को नकदी में बदल सकते हैं। यह व्यवस्था भारत में बहुत ही जल्द लागू की जाएगी और भारत की खुद की एक डिजिटल करेंसी होगी। एक वायरल सॉन्ग सुनाना चाहता हूं मैं आपको, आप इसको सुनिए, देखिए, आपको आनंद आएगा।
पाँच किलो राशन पे इतना गुमान अरे इतना गुमान पाँच कुंटल अरे पाँच कुंटल साढ़े चार से जनता परेशान योगी बाबा योगी बाबा कौने मुद्दा पे लड़बा चुनाव योगी बाबा योगी बाबा कौना मुद्दा पे लड़बा चुनाव योगी बाबा योगी बाबा कौने मुद्दा पे लड़बा चुनाव।
तो आपको इसी प्रकार की अगर ऑथेंटिक जानकारी चाहिए, आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो सॉन्ग मैंने सुना है खूब वायरल हो रहा है। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आपका इस चैनल पर स्वागत है। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।